लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीम खबरों के लिए टीवीवर इंडियाल लाइफ को सब्स्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए पूर्व महापूर सुधाकर सुनावने के जनम दिन पर आज नवी मुंबई के अमेड कर नगर में विवित काले क्रमों का आयोजन किया गया जहां सेक्डो समर्थकों और नागरिकों ने अपने जन सेवी नेता को जनम दिन की बधाईया दी एरोली के प्रथम विदायक संदीप नाईक ने सुधागर सुनावने को लोकनेता गणेश नाईक का सच्चा अनुयाई और एक समर तक जन सेवक बताते हुए जन्मदिन की सुपकामनाई दी देखे जलकिया सुनावने जी जिसे के आप लोगों ने देखा होगा कि करोना काल में लगातार समास सेवा के प्रती अपना करतेव पूरा करते रहे करिब करिब साथ हजार लोगों को जाए जाड़ू मारने वाले हों चाए छोटे से काम करने वाले हों सभी को सबका ख्याल रखे चाए खाने से लेकर नास्ते तक हर एक चीज का अपना हमेशा ख्याल रखते हैं सबको साथ में लेकर चलते हैं एक सांद सभाव के सरल सभाव के सब को साथ में लेकर चलने वाले ऐसे महान व्यक्ति का हम मनपुर्वक वापस से सुवेच्छा देते हैं कि वो निरंतर इसी तरह काम करते रहे और हम लोग को हमार दर्शन करते रहे नवी मुंबई में जो उन्होंने सिच्छा के छेतर में काम किया है परियावराने के छेतर में जो काम किया है सत्मुच ही बहुत सरानी है इस तवर उनको दिर्गाईं बनाएं और ऐसे ही वो सदा नेक काम करते रहें इसी सब्दों के साथ मैं सुदाकर सोनावने जी को एक बा बहुत ही प्रतिष्टित और समाज सेवा में एक अच्छा मुकाम हासिल करने वाले मानिनी स्री सुधाकर सुनवने जी का आज जन्म दिन है इस्वर से प्रार्थना करता हूँ कि भगवान उनको इसी तरह से निरोगी रखे उनका उन्नती करे और समाज की सेवा करते रहे इसी के साथ में पुना एक जै अम्बे मित्र मंडल की तरफ से मैं सुधाकर सुनवने जी जो पूर महापार है उनको हार्दिक सुभेक्षा ब्यक्त करता हूँ